Good morning friends, मैं बहुत दिन के बाद आपसे मिल रही हूँ because मैं यहाँ नहीं थी, कहीं बाहर थी, कुछ दिन पहले आई हूँ, तो फिर कुछ दिन दस दिन मैंने अपने प्लांट का क्लियर किया और फिर मेरे प्लांट ने मुझे यह आउटकम दिया है, आप देख सकते हो, बहुत ज पहले मैं आपको अपने महंदी दिखाना चाहती हूँ, मेरी फ्रेंग की शादी है, मैंने उस में लगाया है, अब देख सकते हो, इसके लिखा हो है दोस्त की शादी, पता ने शायद दिख रहा हो कि नहीं, और यहाँ पे लिखा हो है, आप कमेंट में मुझे बताओ कि मेर तैसे, चलो, अब मैं आपको अपने रोज फ्लावर काउंट करके बताओंगी कि कितने हैं, ठीक है, वन, टू, थ्री, फोर, फाइब, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, टेन फ्लावर इसमें, 11, 12, 13, और यहाँ पे बहुत साथ बर्ट्स हैं, बहुत पर्फेक्ट, आप पेड़ देख सकते हो, प्लांट किती छोटी सी है, यह और इतने साड़ी स्पी बर्ट्स, एक इधर है, यह भी पिनकी है, और यह आप गर्मी के महिने में देख सकते हो, यह मैरी गोल्ड मेरा कित अच्छा से हो रहा है, यह सब आपको पता है कैसे हुआ है, बिकाज मैंने इसके रूट्स में, आप यह देख सकते हो, गोई छा जिसको तेपले बोलते हैं साइद, आई थिंक, वो डाला है, को लड़ दो को किते प्यार है इसके औरेंज, और इसके जर में मैंने डाला है, यह वाइट वाइट जो आपको दिख रहे हैं, यह वाले, इस इस नथीं, बट अनली वो जो एग का छिलका होता है न, वो है, बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है इसमें, और जैसे हम लोग बोलते हैं उसको, बोन एश, तो इसको जला के अ और मेरे पास तो एबलेबल नहीं था, कुछ ऐसा समान जला के देने वाला, तो इसलिए मैंने ट्राइक सोचा कि यही दे के देखूँ, वैसे रो एक को फोर्के और यूज करके फिर आप जो छिलका को फेकते हो, तो यह चिलका मैंने इसके रूट्स में डाल दिया है, और आउटकम्स देखो, अप कितने सारे पलड़, इवन एक भी ऐख ब्यूक रिया नहीं थी, इसमें और आप देख ले ओ, यहां देखो, इस ब्राइश पे देखो, वहां देखो, उधर देखो, सारे में कली इधर बीक्र रही है, हैं पुरे कली से पूरा पेर बहर गया, यहा हैं कलियां भी देखो किते सारी हैं मैंने बस ट्राइ किया था कि देखो कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा है इससे भी बड़ आप रिजल्ट देख लो कि इतनी ज्यादा यहां पे तीज धूप है उसके बावजूद भी यहां इतने संदर संदर फ्लावर्स आ रहे हैं इसमें गोईठा पानी टाइम टाइम और वही एक गाज़ छिलका होता है वह राला है मैंने और देखो आप कमाल है अभी मोस्टली प्लांट है नहीं मेरे पास यह पुदीना है मिंट यह भी काफी अच्छा है यूज हो जा रहा है भी चटनी में गर्मी में यह फ्रेंस देट पर एक गमला यह मैंने खुद बनाया है मैं कुछ दिन बाद इसको आपका रिवियो दूंगी कि कैसा मजबूत बनाया या ना बनाया वह बकेट होता है ना उस बकेट पर मैंने देखके बनाया है इसे अच्छा लग रहा है काफी और काफी मजबूत भी बाइट से इसको थोड़ा से प्रेंट कर दिया तो जितने अनीवेन थे जैसे खुद से मैंने बनाया है तो सही से हो नहीं पाया तो फिर अनीवेन जितने थे उसको चाहिए उनिफॉर्म कर दिया तो काफी सही दिख रहा यह और यह बाजु वाला भी मैंने खुद बनाया लेकिन वह बाजु वाला एक बार टूट गया था तो दुबारा मुझे बनाना पड़ा तो बाहर से तो सही है जो चाहिए हमारा बेसिक नेसिशिटी होता है वह बाहर सही होता है ना सही दिखना फिर अंदर में थोड़ी से ना बाहर से बिल्कुल सही है जैसे बाहर से अगर इस कर दूंगे तो फिर कुछ भी दिक्कत नहीं होगा अंदर में थोड़े से उबर खाबर हैं लेकिन मजबूत यह बहुत है तो मिट्टे डालूंगी इसके अंदर में बिल्कुल सही है एकदम प्लेन और इसमें मिट्टे डालूंगी तो फिर यह भी सही हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगी कि यह फ्लावर है अभी इसका कलर मुझे बहुत ज्यादा पसना लिया अच्छा लगता है मैं सबको रिकमेंड करूंगी कि यह फ्लावर बिल्कुल लगा है आप इसके ब्रांचेस भी लगते हैं और ज्यादा केर नहीं है इस फ्लावर जो एक बार खिलते हैं आप कि यह खुला हुआ भी है और तो भी अभी भी वैसा का वैसा ही फ्रेश है और और ग्रीन कैपशिकम यह भी मैंने सोचा कि डाल के देखू अपने पॉट में तो काफी अच्छा हो गया है इतसे पहले मैंने यूस भी किया था यह चोटे से हैं शायद उस तरह होंगे बड़ काफी साइज बड़े बड़े होते हैं तो जादा इमांट में तो साइज गमले की कारण और फीडेश साइद कुछ काद नहीं पड़ा हो तो इसलिए ना निकलते हों बड़ तीन चार-पांच ऐसे रहते हैं हमीशा प्लांग में जब भी मैगी चॉमीन इंस्टेंट आपको मैं आपको दिखाना भूल गई इतने सारे इसमें बड्स थे हैं आज अभी एक फ्लावर है और वन टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन और एट उस तरफ भी तीन मतलब एप्रॉक्स टैन है एट तो मैंने काउंट करवा दिया इसका भी हालत बिल्कुल खराब था एकदम कोई पत्ता वत्ता नहीं था इसमें एकदम यलो और वह मीली बक्स होते हैं न वह उस पर पूरे आ गया थे तो फिर जब आखरी इसके स्टेज में बोलो नो मैं कि इसमें बचाया है पूरे मीली बक्स ने अच्छे दावा बोल मैंने फिर उसको शैंपू शे दोया फिर कभी कभी बेकिंग पाउडर होता है न शोडा बेकिंग सोडा से मैंने इसको स्प्रे किया तो इंस्टेंट सारी मिली बक्स आपको लगेंगे कि गिर रहे हैं और बैस था कि कुछ दिन बारिश भी हो गई तो फिर जब बारिश का अगर आपके प्लांट पर गई और वह असर कर रहा है तो फिर यह तो कहने ही जाए तो यह बारिश की पानी को भी थैंक्स कि इसने मेरे है बिसकस प्लांट को इतना अच्छा ग्रोध दिया और बचा लिया वरना तो एक भी पत्ते नहीं थे सूखे पड़े थे बचाड़ी चलो फिर मैं मिल तूँ मिल चलो फ्रेंड फिर आज बस मेरा मेन मोटीव था यही मेरे अपने रोज का रिव्यू देना कि एग एग का क्या बोलेंगे इसको च्छिलके च्छिलके बोल सकते हैं एक चिलके को ढोर्न ढॉल के दूर्ण में थे पड़ता है तो आप देख इसकते हैं का लिइज कितरी जादा है और फ्लावर्स प्लावर्स जितने ब्रांचेज हैं छोटे छोटे हर ब्रांचेज में कलियां हैं अब खुद देखा कि मैं तो रहें इसमें चिपका दी हूं ऐसे कि फुरें सारे कली है इसके और रियल और मतलब आइधिंक आइधिंक जो इस पेते अच्छे ग्रोथ है वो बस केवल और केवल गोई था और वहीं एक के छिलके के कारण हुआ है जिसको आप अगर जला के दो एक के छिलके को तो वह बोनेश बन जाता या फिर अगर कोई भी आपके पास आप अगर नॉन वेच खाते हो तो फिर उसके जो मचली के काटे होते या फिर मीट के बोन्स होते हैं उसको अगर जला के दोगे तो वह बोन आश बन जाएगा तो फिर आप उसको इसमें यूज कर सकते हैं अगर ऐसा कुछ है तो तो फिर देखो रिजॉल्ट आपके तो वैसे भी ये शो वाले प्लांट्स हैं हाइब्रीड के तो अगर आप को कोई भी फ्लावरिंग प्लांट है और जिसका यूज आप घर में नहीं करो गया पूजा पाट के लिए तो उस पर आप डाल सकते हो बहुत सारे लोग बोलेंगे कि या कैसे डालें इसके जड़ में तो आप जिसका पूजा पाट नहीं करत ी फ्लावर सकते है